Hello friends, welcome to Knowledge Hub. Chukandar का उपयोग विभिन्न रोगों में। पाचन संस्थान के रोग। दो चम्मच चुकंदर के रस में एक चम्मच नींबू का रस मिलाकर नित्य पिएँ। इससे उल्टी, दस्त, हैजा, पेचिश, लीवर इन्फेक्शन और टीबी में लाभ होता है। बाल गिरने पर चुकंदर के पत्ते मेहंदी के साथ पीसकर सिर पर लेप करने से बाल गिरना बंद हो जाते हैं और तेज़ी से उगते हैं और बढ़ते भी हैं। गोरेपन में चुकंदर का उपयोग। चुकंदर टमाटर का रस एक एक कप में दो चम्मच कच्ची हल्दी का रस या एक चम्मच पीसी हल्दी मिलाकर सुबह शाम पंद्रह दिन तक पीने से त्वचा का रंग गोरा हो जाता है। उच्च रक्तचाप या हाई ब्लड प्रेशर में चुकंदर, गाजर का रस एक एक कप, पपीता और नारंगी का रस आधा आधा कप मिलाकर नित्य दो बार पीने से काफ़ी लाभ होता है। कील, मुहासे, झाइयाँ, दाग धब्बे चेहरे पर हों तो चुकंदर, टमाटर का रस आधा आधा कप तथा एक गिलास गाजर का रस मिलाकर पीने से काफ़ी लाभ होता है। रक्त में शुगर की कमी होने पर यह चुकंदर खाने से दूर होती है। पथरी के इलाज में चुकंदर का उपयोग। चुकंदर का रस या चुकंदर को पानी में उबालकर उसका सूप पीने से पथरी गलकर निकल जाती है। इसमें मात्रा 30 ग्राम दिन में चार बार, ये कुछ सप्ताह लें। इससे गुर्दे की सूजन भी दूर होती है। Okay friends, thanks for watching this video.